अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज Rubina Ansari Kitchen में आपके लिए मटन में लौकी तैयार कर रही हूँ। Less spice, quarter cup cooking oil cooker में डाल के मैंने एक दरमियाने साइज़ की प्याज जो बारीक स्लाइसेस में काटी थी वो और आधा टीस्पून काली मिर्च साबुत डाल दी हैं। अब इसे मैं थोड़ा सा फ्राई करूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। डेढ़ पाव mixed boti है मटन की, ये डाल दी है, इसे कलर चेंज होने तक भूनूंगी। व्यूअर्स, तकरीबन दो से तीन मिनट लगे, ये कलर चेंज हो गया है। एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और इसके साथ भी मैं एक से दो मिनट तक भूनूंगी। व्यूअर्स, दो मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें दो pinches कलौंजी सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक डाल के इसे थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ। और अब मैं इसमें कुछ मसाले डालूँगी। एक टीस्पून सुर्ख मिर्च और एक टीस्पून ही kashmiri लाल मिर्च और क्वार्टर टीस्पून हल्दी को मैंने दो tbsp पानी में मिक्स कर लिया था, वो डाल के अब मैं भून रही हूँ जब तक कि इसका कच्चा पन्ना निकल जाए। व्यूअर्स, दो से तीन मिनट के बाद मैंने इसमें डेढ़ मग पानी का डाला है और मैं इसे ढक्कन रख के गलने के लिए रख रही हूँ। वेट रखूँगी और वेट पच्चीस मिनट तक चलेगा। व्यूअर्स, पच्चीस मिनट तक वेट चला था, मैंने यहीं डीप्रेशराइज़ किया, तकरीबन पाँच से सात मिनट और लगे। और अब देखिए कितना अच्छा स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, पानी भी कम हो गया है और ये टेंडर हो गया है। अब मैं इसके नीचे चूल्हा जला के फ्लेम हाई करके इसे थोड़ा सा भूनूंगी और एक छोटे साइज़ की लौकी को मैंने इस तरह पीसेस में काट लिया है, इसे डाल के मैं मिक्स कर रही हूँ। और गलने के लिए इसमें एक मग छोटा वाला पानी का डाल के और कुकर ही का ढक्कन लगा के सात से आठ मिनट तक वेट को चलाऊंगी। व्यूअर्स, तकरीबन सात मिनट हो गए थे, वेट जो है रुक गया है और मैंने भाप निकाल दी थी। देखिए पानी इसमें कम है और ये टेंडर भी हो गई है। अब मैं इसमें दो tbsp हरा धनिया और दो मिर्चें जिनका मुंह मैंने काट दिया था वो डाल के अच्छी तरह से इसे भून रही हूँ। व्यूअर्स, ये भुन गया है। अब शोरबे के लिए मैंने एक मग पानी का डाला है और नॉर्मल ढक्कन लगा के पका रही हूँ। तकरीबन चार से पाँच मिनट तक ये पक्का। अब मैं फ्लेम ऑफ़ कर रही हूँ और आपके लिए डिश आउट कर रही हूँ। इसमें मैंने शोरबा रखा है, देखिए कितना अच्छा सा है।
व्यूअर्स, आपके लिए मटन और लौकी का कम मसालों के साथ मैंने सालन तैयार कर दिया है। बहुत ही मज़ेदार सा है। बीमारी में भी इसे खाया जा सकता है और नॉर्मल रूटीन में भी हम इसे खा सकते हैं। जो लोग कम मिर्चें पसंद करते हैं, बहुत ही ताकतवर है। इसे आप रोटी, Naan या चपाती के साथ सर्व कीजिएगा। तंदूरी रोटी के साथ भी बहुत मज़े की लगेगी और उबले हुए चावलों के साथ भी कुछ लोग खाना पसंद करते हैं। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम और अल्लाह हाफिज़।